आज के वीडियो में आपको बता रही हूँ सुबह सुबह चबा लें ये चीज़ और फिर देखें चमत्कार। जो बोलोगे वो होने लगेगा और हर कोई आपके ऊपर सम्मोहित होने लगेगा, जिसे चाहे सम्मोहित कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन सी चीज़ है जिसको सुबह जगते ही सबसे पहले आपको चबाना है। नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री, आप सबकी अपनी ज्योतिषी। आपका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करती हूँ और परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी को सब सारी खुशियाँ दे, आपके जीवन के कष्टों को परमात्मा दूर करे। तो आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। मित्रों, हर वस्तु ग्रहों द्वारा शासित है और जो ग्रह आपके अनुकूल होता है, अनुरूप होता है, उसके हिसाब से जब कोई चीज़ आप मुँह में लेकर और उसको चबा लेते हो तो वो ग्रह एक तरह से आपके भीतर प्रवेश कर जाता है उस खाद्य सामग्री के द्वारा और आपकी समस्याओं को भी निपटाने लगता है। करते आप ही हो, पर ग्रह की पावर आपको मिल जाती है। सुबह सुबह जब खाली पेट प्रथम चीज़ जो खाई जाती है वो बहुत ज़्यादा वर्क करती है। यही कारण है कि कुछ चीज़ें खाली पेट खाने को कही जाती है और खाली पेट का अपना महत्व है। तो खाली पेट होने से हमारे सारे चक्रा, हमारे ऑरा सब में मजबूती होती है। यही कारण है कि व्रत उपवास की भी महत्ता है। बहुत अधिक खाना परेशानियों का कारण बनता है। तो यही कारण है कि सुबह सुबह अगर आप इन इन चीज़ों को चबाते हैं जो कि शुभता को बढ़ाने वाली है, तो आपके जीवन में देखिएगा कितना चमत्कारिक परिवर्तन आएगा। और ये काम आप डेली अलग-अलग चीज़ों को चबाकर कर सकते हैं। और इसके लिए सबसे ख़ास बात यह है कि ये चीज़ें सभी के लिए शुभ है। इस इस चीज़ को ग्रहण करने से किसी का भी किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है। तो आइए जानते हैं वो वस्तुएँ कौन सी है, वो खाद्य सामग्री कौन सी है। मित्रों, मंडे को सुबह सुबह जब आप जगते हैं तो आपको आधी चम्मच दही और एक तुलसी का पत्ता ग्रहण कर लेना चाहिए। एक चम्मच दही भी ले सकते हैं और तुलसी का पत्ता ग्रहण करें। ऐसा करने से आपके सभी ग्रहों को पावर मिलती है। मंगलवार मंगलवार के दिन सुबह सुबह जगते ही थोड़ा सा मीठा खा लें और फिर देखिएगा कि आपके ज़िंदगी में भी कैसे मिठास बनी रहती है। बुधवार बुधवार को सुबह सुबह जगते ही वीट ग्रास जूस, जिसको कि ग्रीन ब्लड भी बोलते हैं, सुबह सुबह एक चम्मच ग्रहण कर लीजिए। स्वास्थ्य तो अच्छा रहता ही है, इसके अलावा शक्ति का भी सूत्रपात आपके भीतर होता है, बहुत बड़ी एनर्जी को आप महसूस करेंगे। और इसके अलावा वाक सिद्धि, वाक पटुता, वाक क्षमता भी आपके भीतर आती है। अब हम बात करते हैं गुरुवार की। गुरुवार सुबह जगते ही आधा कप हल्दी वाला दूध पी लीजिए। हल्दी बहुत थोड़ी सी ही डाल लीजिए और फिर देखिए चमत्कार, इम्यूनिटी के साथ साथ आपका जो ग्रह की पावर है वो भी आपको मिलती है, क्योंकि नवग्रह सभी को अच्छे करने ज़रूरी होते हैं। हम कहते हैं ये ग्रह उसके लिए अच्छा है, ये ग्रह उसके लिए अच्छा है, वो बात सही है बिल्कुल, लेकिन ये जो सारे ग्रह हैं ना, ये सभी के लिए अच्छे होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब बात करते हैं शुक्रवार की। शुक्रवार को सुबह जगते ही बहुत थोड़ा सा घी खा लीजिए, फिर देखिए चमत्कार। शनिवार शनिवार के दिन आपको क्या करना है, शनिवार के दिन एक चम्मच करेले का जूस सुबह सुबह पी लीजिए, फिर देखिए चमत्कार। अब हम बात करते हैं रविवार की। रविवार के दिन सुबह जगते ही अंकुरित गेहूँ एक चम्मच खा लीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और इनको सबको चबाते चबाते खाना है। दही मैं जानती हूँ दही वैसे भी आप ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन चबाने की क्रिया कम से कम आपको दो से तीन।